दोस्तों, इस Bluetooth earphone का speaker खराब हो चुका है। तो मान लो कि अगर आपके Bluetooth earphone के speaker से कोई भी sound नहीं आ रहा है तो ज़रूरी नहीं कि आपके भी Bluetooth के speaker ही ख़राब हो। हो सकता है सर्किट ख़राब हो, या ये भी हो सकता है कि आपके Bluetooth speaker का वायर ओपन हो चुका हो। तो दोस्तों, इस video में मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूँ कि अगर आपके Bluetooth earphone के speaker से कोई भी sound नहीं आ रहा है तो आप कैसे कंफर्म कर सकते हैं कि speaker ही ख़राब है या कोई दूसरा फॉल्ट है। और यदि speaker ख़राब निकलता है तो आप ऐसा क्या कर सकते हैं जिससे कि आपके Bluetooth का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता चुका हूं कि ये जो Bluetooth earphone है उसका speaker खराब हो चुका है। तो दोस्तों, यह कंफर्म तब होगा जब हम इसे चेक करके आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इसका जो लाइट है वह ऑन हो रहा है, इसका सर्किट है वह वर्क कर रहा है, मगर दोस्तों इसमें किसी भी प्रकार का sound नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि इसमें speaker ही ख़राब हो, कोई दूसरा फॉल्ट भी हो सकता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसके कवर को इस प्रकार से ओपन करेंगे, इसके सर्किट को बाहर निकालेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर फॉल्ट क्या है, क्या हमारा speaker ख़राब है या नहीं है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसका जो सर्किट है उसे पूरी तरह से इस तरह से बाहर निकाल लेते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं speaker का वायर यहाँ पर लगा हुआ है इस तरह से। और पहले हम इसका वायर को चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं इसका जो वायर है दोस्तों वह सही सलामत है, ये किसी प्रकार से ब्रेक नहीं हुआ है, नहीं यह सोल्डरिंग से अलग हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इसको मल्टीमीटर से चेक, जी हाँ दोस्तों, हम मल्टीमीटर लेंगे और इसे कंटिन्यूटी मोड पर यहाँ पर सेट कर देते हैं। और उसके बाद दोस्तों speaker का वायर जो इस सर्किट के पास सोल्डरिंग हुआ यहाँ पर आप देख सकते हैं, हम इसे मल्टीमीटर के थ्रू चेक करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें किसी प्रकार का इसमें वैल्यू नहीं बता रहा है, नहीं इसमें बीप sound आ रहा है। तो इसका अर्थ यह हुआ कि ये जो speaker है दोस्तों वह ख़राब हो चुका है, क्योंकि इसमें कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है और ना ही इसमें बीप sound आ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, speaker तो ख़राब हो चुका है, तो इस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई फटे पुराने इस प्रकार का earphone हो तो आप उस earphone का जो speaker है तो इसमें लगा सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि हम यहाँ पर एक छोटा earphone का speaker लिए हैं, जो इसका साइज लगभग इस Bluetooth का speaker है उसी के समान है, आप देख सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस speaker को इस Bluetooth में लगाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका साइज लगभग सेम है। तो हम इसे लगाने से पहले क्या करेंगे, इसे हम चेक करेंगे। तो दोस्तों हम मल्टीमीटर के थ्रू दोनों टर्मिनल में रखकर चेक करेंगे तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें बीप sound आ रहा है और वैल्यू भी बता रहा है। इसका तात्पर्य यह हुआ कि ये जो speaker है वह सही है। तो इस प्रकार से आप speaker को चेक कर सकते हैं। तो चलिए हम इस speaker को इसमें लगाएंगे। उससे पहले ये जो पहले का speaker इसमें ख़राब हो चुका है उसे हम बाहर निकाल लेते हैं इस प्रकार से। तो इस तरह से हम बाहर निकाल लेंगे जो speaker अंदर फंसा हुआ है। तो इधर से निकाल कर देखते हैं कि निकलता है कि नहीं। तो दोस्तों इसका वायर है वह निकल नहीं रहा, तो हम इसे कट कर देते हैं और कट करने के बाद इस प्रकार से प्रेस करेंगे तो इसका जो फंसा हुआ speaker है वो आसानी से यहाँ पर निकल जाता है।
तो इसके बाद हम क्या करेंगे, ये सर्किट का जो वायर, speaker वाली वायर है, उसे हम कटर के सहायता से हल्की हल्की छील लेंगे। और छील लेने के बाद दोस्तों इसका जो speaker जहाँ पर लगता है उस हॉल के मदद से यहाँ पर बाहर निकालेंगे जहाँ पर हमें speaker लगाना है। तो चलिए हम इसे सोल्डिंग कर लेते हैं इस speaker को यहाँ पर। तो इस तरह से हमने इस speaker को यहाँ पर सोल्डिंग कर दिए है और इस speaker को इसके अंदर इस प्रकार से लगा लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से हमारा जो Bluetooth earphone का जो नो sound प्रॉब्लम था, जो इसका जो speaker ख़राब हो चुका था, उसका प्रॉब्लम है वह सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों अब क्या करेंगे, इसका जो कवर है उसे भी इस प्रकार से लगा लेंगे। तो दोस्तों अगर आपका Bluetooth earphone का speaker में sound नहीं आ रहा तो आप इस प्रकार से चेक कर सकते हैं और ख़राब होने पर आप इस तरह से उसका प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और नई repairing video के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।